हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम आपके लिए लाए हैं प्रीवियस ईयर के पेपरों की सेकंड थर्ड श्रृंखला, और इसमें जिसमें हम वैदिक काल के बारे में बनाए गए अभी तक प्रश्नोत्तरों पर चर्चा करेंगे। किन किन प्रश्नों को महत्वपूर्ण ढंग से अभी तक पूछा गया है और वो आपके लिए कितने लाभकारी सिद्ध होंगे, इस पर हम चर्चा करेंगे। बात करते हैं हम, पहला क्वेश्चन इसका है, आर्य शब्द इंगित करता है, आपको जान लीजिए किसको। आर्य शब्द जो है इंगित करता है श्रेष्ठ वंश को। किसको श्रेष्ठ करता है? श्रेष्ठ वंश को इंगित करता है। दूसरा प्रश्न है, क्लासिकीय संस्कृति, क्लासिकीय संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ है ईश्वर में विश्वासी, एक वंश, एक वंशानुगत जात, किसी विशेष धर्म में विश्वास रखने वाला एक उत्तम व्यक्ति। जान लीजिए आर्य शब्द जो है क्लासिकी संस्कृति में एक उत्तम व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है आपका, सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो जान, आप जानते ही होंगे सबसे पुराना वेद आपका है ऋग्वेद। ऋग्वेद के बाद है यजुर्वेद, यजुर्वेद के बाद सामवेद, सामवेद के बाद अथर्ववेद। सबसे अंतिम है अथर्ववेद। अथर्ववेद किससे संबंधित है? नृत्य से संबंधित है। अथर्ववेद जो सामवेद नृत्य से संबंधित है। अथर्ववेद जो है जादू टोने से संबंधित है। किससे? जादू टोने से, जादू से संबंधित है, जादू टोने चिकित्सा से संबंधित है। और यजुर्वेद जैसा कि नाम से पता चल रहा है, यह जो है यज्ञ कार्यों से संबंधित है। किससे संबंधित है? यज्ञ कार्यों से ये संबंधित है। अगला है त्रयी नाम किसका है? तो जान लीजिए कि त्रयी नाम जो है तीन वेदों को कहा जाता है, तीन वेदों को कहा जाता है वेद त्रयी। आप ऋग्वेद को छोड़ करके, मतलब यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद को ऋग्वेद वेद त्रयी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? तो आपको बता दें किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है। तो आप जान लीजिए ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, यजुर्वेद, इसमें से केवल एक वेद में मिलेगा, वह होगा कौन? ऋग्वेद। ऋग्वेद में इसका उल्लेख मिलता है। जबकि अथर्ववेद आपको जानते ही हैं, ये जादू टोने से संबंधित है, सामवेद नृत्य से और यजुर्वेद याज्ञिक कार्यों से संबंधित है। अगला प्रश्न है, वर्ण व्यवस्था से संबंधित, वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाया जाता है। वर्ण व्यवस्था से संबंधित, वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त, पाया जाता है किसमें है ये? सी ऑप्शन होगा इसका, यह जो है ऋग्वेद में संबंधित है। मनुस्मृति का रचनाकार मनु है और ये जो है कानूनी पहली पुस्तक है कानून की। अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए, अथर्ववेद किससे संबंधित है? आप जान लीजिए, अथर्ववेद है औषधियों से संबंधित, यजुर्वेद संबंधित है ईश्वर की महिमा से, और ऋग्वेद संबंधित है बलिदान विधि से, और सामवेद जो है संगीत से। इसका आंसर हो जाए डी का चौथा। डी का चौथा केवल एक ऑप्शन में है तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो आप समझ गए, अथर्ववेद औषधियों से संबंधित है, ऋग्वेद बलिदान विधि से, और अथर्ववेद जो है यजुर्वेद जो है ईश्वर महिमा से, सामवेद संगीत से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वो प्रश्न है सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। आठवां क्वेश्चन है, आप इसमें भी आप आंसर आसानी से हल कर सकते हैं। इसमें कह रहा है कि ऋग्वेद संबंधित है किससे? ऋग्वेद, आप पहले आप देखते हैं जो आपको सरलता समझ में आ रहा है। अथर्ववेद तंत्र मंत्र से संबंधित है, सामवेद जो है संगीत से संबंधित है। तो पहला जिसमें होगा सी का पहला, सी का पहला दो दो ऑप्शनों में है, सी का पहला दो दो ऑप्शनों में है। तो आप ये बात ध्यान में रखना है कि ये जो है, फिर आप देखते हैं डी का तीसरा किन किन में है, तो जिसमें दूसरा है उसमें तीसरा खोजते हैं, तो ये आपका हो जाएगा, आपका डी आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? आठवें का डी, डी इसका आठवें का ए आंसर सही होगा, आठवें का ए, आठवें का ए सही होगा, ठीक है, आठवें का ए सही होगा। अथर्ववेद तंत्र मंत्र से संबंधित है, तंत्र मंत्र एवं कर्मकांड से संबंधित है, तो डी का तीसरा, डी का तीसरा केवल किसमें है? ए में है, तो ये सही हो गया। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया वशीकरण का वर्णन, तो आप अपने आप समझ सकते हैं कौन होगा? अथर्ववेद। अथर्ववेद में जादुई टोना का उल्लेख है। अगला है ऋग्वेद में ऋचाएं हैं, तो आप जान लीजिए कि आयोग ने इस प्रश्न को हटा दिया है। क्या किया है? इस प्रश्न को हटा दिया है, विवादित रहा है, इसका कोई आंसर इसमें सही नहीं है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद है स्रोत का संकलन, कथाओं का संकलन, शब्दों का संकलन, युद्ध का संकलन। तो ऋग्वेद जो है यह संबंधित है किसके? स्रोत का संकलन है। किसका संकलन है? स्रोत का संकलन है। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित करो एवं निम्न दिए निम्न दिए हुए कूट में से सही उत्तर का चयन करो। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, तो ऋग्वेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है और सामवेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है, अथर्ववेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है और यजुर्वेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है। तो इसको मिलान करना है तो ये बारहवां नंबर क्वेश्चन है, बारहवां का आंसर हो जाएगा सी। इसका आंसर क्या होगा? सी होगा। कैसे होगा सी? अब ध्यान दे लीजिए, ए का तीसरा, ए का कौन सा क्वेश्चन सही है? ए का तीसरा। ऋग्वेद का है ऐतरेय और बी का चौथा है, बी का हो जाएगा चौथा पंचवशी सामवेद का है और सी का पहला हो जाएगा गोपथ है अथर्ववेद का, यजुर्वेद का है शतपथ ब्राह्मण। इस तरह से इसके वेद ब्राह्मण ग्रंथ हैं। निम्न में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? तो इसमें हो जाएगा ऐतरेय। क्या हो जाएगा? ऐतरेय। तेरहवां क्वेश्चन, तेरहवां क्वेश्चन का आंसर होगा ए, ऐतरेय ब्राह्मण जो है यह संबंधित है किससे? ऋग्वेद से संबंधित है। गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? गोपथ ब्राह्मण, गोपथ ब्राह्मण संबंधित है अथर्ववेद से। किससे संबंधित है? अथर्ववेद से ये संबंधित है। किससे संबंधित है? अथर्ववेद से संबंधित है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? सोम को समर्पित है, ये आपका हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह का हो जाएगा सी, नौवां मंडल सोम को समर्पित है। ऋग्वेद संहिताओं का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? नौवां मंडल, तो आपको बता दें नौवां मंडल सोम पेय नाम देवता को समर्पित है। किसको समर्पित है? सोम पेय नाम के देवता को समर्पित है। अगला प्रश्न है, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है किससे? यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है ऋग्वेद से, सामवेद से, ब्राह्मण ग्रंथों से और यजुर्वेद से। तो आपको बता दें यजुर्वेद से पता चलता है। किससे पता चलता है? यजुर्वेद से संबंधित पता चलता है। अगला है, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो आपको बता दें इसका हो जाएगा बी, सामवेद पूर्णतः ऋग्वेद पर आधारित है। अगला प्रश्न है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीन प्रमाण मिले हैं? तक्षशिला, अतरंजी खेड़ा, कौशाम्बी, हस्तिनापुर। तो 19 है, 19 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा अतरंजी खेड़ा। अतरंजी खेड़ा से ये प्राप्त हुआ है। उपनिषद पुस्तकें हैं, धर्म पर, योग पर, विधि पर, दर्शन पर। तो उपनिषद जो होते हैं, उपनिषद की पुस्तकें जो हैं वे जो है पूर्णतः किस पर निर्भर करती हैं? ये जो है आपका बीसवां क्वेश्चन है, बीसवां का डी हो जाएगा, दर्शन पर आधारित होते हैं उपनिषद। उपनिषद में कठोपनिषद है, कठोपनिषद महत्वपूर्ण है। कठोपनिषद में नचिकेता की कहानी है, नचिकेता द्वारा यम से आ, तीन तीन वरदान मांगे जाने की कथा का इसमें वर्णन किया गया है। अगला है उपनिषदों का मुख्य विषय है सामाजिक व्यवस्था, दर्शन। तो आप यहाँ उपनिषद जो है दर्शन पर चर्चा करते हैं, ठीक है। किस पर चर्चा करते हैं? दर्शन पर। निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? एक वैदिक साहित्य बताना है जिसमें मोक्ष की चर्चा मिलती है। किसकी चर्चा मिलती है? मोक्ष की चर्चा मिलती है। किसकी चर्चा मिलती है? मोक्ष की चर्चा प्राप्त होती है यहाँ से। तो आपको बता दें क्या है आपका ऋग्वेद में, परवर्ती संहिताओं में, ब्राह्मणों में, उपनिषदों में। तो 22 का हो जाएगा, 22 का आंसर हो जाएगा डी। किसमें? उपनिषदों में मोक्ष की चर्चा की गई है। अगला प्रश्न है, आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? आपको पहले ही बता दिया गया था, कठो उपनिषद। किसमें प्राप्त होता है? कठो उपनिषद में प्राप्त होता है। कठो उपनिषद ये जो है आपको बता दें, कठोपनिषद जो है यह पिता के क्रोध को शांत कराने के लिए बनाया गया है। नचिकेता आख्यान का उल्लेख है किसमें? कठोपनिषद में। एक अगला प्रश्न है, नचिकेता आख्यान का चर्चा की गई है, किसमें की गई है? कठोपनिषद में की गई है। अगला प्रश्न है आपको, उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे किसके? जो उपनिषद काल के एक राजा थे वह किस से संबंधित थे? आपको बता दें पच्चीसवां क्वेश्चन है, पच्चीस क्वेश्चन का आंसर होगा बी। ये जो है कैकेय नरेश के थे। अगला है, निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? वैदिक साहित्य संहिताएं, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद। वैदिक संहिताएं, उपनिषद, अरण्यक, ब्राह्मण। तो आपको बता दें इसमें होगा सबसे पहले 26, 26 का होगा ए, क्योंकि सबसे पहले ऋग्वेद वैदिक आए, वैदिक का ब्राह्मण आए, ब्राह्मण अरण्यक, फिर उपनिषद आए। अगला है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। तो वैदिक साहित्य के आरंभिक वैदिक साहित्य में सबसे ज़्यादा बार उल्लिखित एक नदी है जिसका नाम है 27 क्वेश्चन नंबर 27 का होगा सिंधु नदी का नाम बार बार मिलता है। किस नदी का नाम मिलता है बार बार? सिंधु नदी का नाम बार बार मिलता है। वैदिक नदी अस्कनी की पहचान निम्नलिखित नदियों में से किस एक के साथ की जाती है? ब्यास, रावी, चेनाब, झेलम। आपको बता दें ये 28 नंबर क्वेश्चन है, 28 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा सी, चेनाब नदी को ही अस्कनी नदी के नाम से जाना जाता है।
ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? अस्किनी, पुरुषिणी, कुंभा, क्रुमु, विपाशा, सुतुंगी। आपको बता दें उनतीस नंबर क्वेश्चन उनतीस का हो जाएगा सी, कुंभा और क्रुमु नाम के नदियां आर्यों से संबंधित हैं। वैदिक नदी कुंभा का स्थान कहाँ निर्धारित होने होना चाहिए? आपको बता दें ये हो जाएगा आपका तीस, तीस का हो जाएगा ए, अफगानिस्तान। अगला है सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, जो पुरानी नदी है और वर्तमान नाम क्या क्या है। आपको बता दें तो कुंभा हो जाएगा, कुंभा को ही काबुल नदी के नाम से जाना जाता है। इस समय कुंभा को काबुल नदी के नाम से जाना जाता है। किसको? कुंभा को किस नाम से जाना जाता है? काबुल नदी के नाम से जाना जाता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, इकतीस का हो जाएगा बी। इकतीस का क्या होगा? बी होगा। इकतीस का बी आंसर होगा। ए का दूसरा, ए का दूसरा। कुंभा काबुल नदी को कहते हैं। सदा नीरा कहा जाता है गंडक को। सदा नीरा कहा जाता है किसको? गंडक को कहा जाता है सदा नीरा। और ये पुरुषिणी कहा जाता है रावी को, और सुतुंद्री जो है सतलज नदी को कहा जाता है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई? चतुष्टय वेद वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। आपको बता दें इसका हो जाएगा बत्तीस नंबर, बत्तीस का हो जाएगा ए और सी दोनों सही है। आपको बता दें पहले धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ हैं। क्या हैं? पुरुषार्थ हैं। चारों पुरुषार्थों की चर्चा की गई है, जबकि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र की कल्पना जो है नहीं की गई, बल्कि ब्रह्मचर्य, गृहस्थाश्रम, वर्णाश्रम, संन्यास, ये आश्रम व्यवस्था की चर्चा की गई है। इसकी आश्रम व्यवस्था की चर्चा इसमें की गई है। अगला प्रश्न है, भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋत का अर्थ है प्रकृति नियम, कृत्रिम नियम, मानवीय नियम, सामाजिक नियम, इनमें से कोई नहीं। तैंतीस का आंसर हो जाएगा आपका ए, प्राकृतिक नियमों को ऋत कहा गया है। क्या कहा गया? प्राकृतिक नियमों को ऋत कहा गया है। अगला प्रश्न है आपका, धर्म तथा ऋत भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको बता दें इसका आंसर हो जाएगा, पहला हो जाएगा धर्म व्यक्ति के दायित्व एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना था।
दूसरा जो ऋत मूलतः नैतिक विधान था जो सृष्टि और उनमें अन्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था। उपयुक्त में से कौन सा से कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। आपको बताते तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए। तैंतीस क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा, केवल एक सही है, केवल एक सही है, इसमें से केवल एक सही है, बाकी सभी गलत हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किससे उनका पुरोहित माना जाता है? आपको बता दें निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता है? अग्नि, बृहस्पति, द्रौस, इंद्र। तो पैंतीस नंबर, पैंतीस का क्वेश्चन होगा बी। अब बृहस्पति जैसा कि जानते हैं देवताओं के गुरु थे, उनका पुरोहित माने जाते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मदायिनी ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? लोपामुद्रा, गार्गी, लीलावती, सावित्री। आपको बता दें छत्तीस का आंसर हो जाएगा ए। आपको बता दें लोपा और मुद्रा, लोपा और मुद्रा ने जो है आपको बता दें ये जो है इससे संबंधित हैं। गार्गी का कोई उल्लेख उस समय नहीं मिलता है, लीलावती का नहीं मिलता है, सावित्री का नहीं मिलता है। अगला देखिए, ऋग्वेद में, ऋग्वेद में ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में उसका प्रयोग इस अर्थ में हुआ शास्त्र के रूप में, कृषि औजार के रूप में, लिपि के रूप में, सिक्का के रूप में। तो आपको बता दें बहुत सरल इसका आंसर है। किस रूप में किया जाता था? निष्क माने होता है गले का हार, गले का हार सिक्के के रूप में प्रयोग किया जाता था। ऋग्वैदिक काल में निष्क अंग का आभूषण होता था, किसके गले में पहना जाता था निष्क, पहले ही बता दिए थे आपको। अगला है प्राचीन भारत में निष्क से जाना जाता था स्वर्ण आभूषण, गायें, तांबा के सिक्के, चांदी के सिक्के। आपको बता दें निष्क जो है उनतालीस का ए होगा, स्वर्ण आभूषण होता था। क्या होता था? सोने का एक आभूषण होता था जिसका प्रयोग आदान प्रदान मतलब क्रय विनिमय के लिए किया जाता था। बोगज कोई महत्वपूर्ण है क्योंकि यह मध्य एशिया एवं तिब्बत के मध्य एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। यहाँ से प्राप्त अभिलेखों में वैदिक देवताओं एवं देवियों का नामोल्लेख प्राप्त होता है। ये आपका चालीस का चालीस का आंसर होगा बी, ये एकदम सही आंसर है। बग बोगज कोई एक महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका इसमें इस अभिलेख में वैदिक देवी देवताओं का नाम उल्लेखनीय है।
अगला है, निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? तो मानसेहरा, शाहबाजगढ़ी, बोगजकोई, जूनागढ़। आपको बता दें इकतालीस का हो जाएगा, इकतालीस का हो जाएगा सी, बोगोजकोई। बोगोजकोई एकमात्र अभिलेख है जो वैदिक सभ्यता के बारे में चर्चा करता है। चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन प्राप्त हुआ वो कौन है? बोगोजकोई अभिलेख है जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन हुआ है। अगला है, निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदिदेश के बारे में लिखा है? आपको बता दें आर्यों का आदिदेश ये लिखा शंकराचार्य नहीं, एनी बेसेंट नहीं, विवेकानंद नहीं, बाल गंगाधर तिलक। ये जो है आपका हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। आपको बता दें तिरालीस का हो जाएगा बी, डी हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों के आदिदेश के बारे में लिखा है। जिस ग्रंथ में पुरुष मेध का उल्लेख हुआ वह कौन है? कृष्ण यजुर्वेद, शुक्ल यजुर्वेद, शतपथ ब्राह्मण, पंच विष ब्राह्मण। तो चौवालीस चौवालीस का हो जाएगा आपका, इसका कोई भी आंसर सही नहीं है। इस प्रश्न को पूरा हटा दिया गया था। अगला प्रश्न है, शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित राजा विदेह माधव से संबंधित कृषि थे, ऋषि थे कौन? आपको बता दें पैंतालीसवां, पैंतालीसवां का आंसर होगा डी, गौतम ऋषि को माना जाता है। किसको माना जाता है? गौतम ऋषि को माना जाता है। अगला प्रश्न है आपका, उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धूर समझा जाता था? अंग मगध, कौशल विदेह, कुरु पांचाल, मत्स्य सुरसेन। आपको बता दें निश्चित रूप से इसका आंसर होगा छियालीस का सी होगा। कुरु और पांचाल को इसका धूर समझा जाता था। क्या समझा जाता था? धुरी समझा जाता था, केंद्र बिंदु समझा जाता था। अगला है, गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था अथर्ववेद में, ऋग्वेद में, सामवेद में, यजुर्वेद में। तो सैंतालीसवां का आंसर हो जाएगा बी। किसमें मिला है? ऋग्वेद में मिला है। गोत्र, वर्ण सभी शब्दों का उल्लेख जो है इसी में प्राप्त हुआ है। किसमें प्राप्त हुआ है? ऋग्वेद में। अगला है, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः था भक्ति, मूर्ति पूजा और यज्ञ, प्रकृति पूजा और यज्ञ, प्रकृति पूजा और भक्ति। प्री ias प्री एग्जाम 2012 में पूछा था पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः था क्या था? 48 नंबर है, 48 का सी होगा, प्रकृति पूजा और यज्ञों में विश्वास करते थे पूर्व वैदिक आर्य। ऋग वैदिक ऋग्वेद में ऋग्वैदिक काल में जनता निम्न में से मुख्यतया किसमें विश्वास करती थी? मूर्ति पूजा, एकेश्वरवाद, देवी पूजा, बलि एवं कर्मकांड। तो उनचास का आंसर हो जाएगा डी, बलि एवं कर्मकांड में ज़्यादातर लोग विश्वास करने लगे थे कि इसमें इसमें जो है अश्वमेघ यज्ञ अश्वमेघ यज्ञ तक होने लगे थे। इसके बाद प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? तो पुरुषणी नदी होगा इसका इसका पचासवां का हो जाएगा डी, पुरुषणी नदी के तट पर इसका उल्लेख हुआ। अगला है, ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया था? पुरुषणी हो जाएगा इसका आंसर। अगला है, निम्नलिखित में से किस नदी को ऋग्वेद में माते तमा, देवी तमा एवं नदी तमा संबोधित किया गया है? ए सिंधु नदी को, फिर सरस्वती नदी को, वितस्ता को, यमुना को। आपको बता दें बयालीस बावन है, बावन का बी हो जाएगा। सरस्वती नदी को देवी तमा कहा गया है। किसको? इसको जो है नदी तमा, देवी तमा, जो भी तमा आप कह सकते हैं, पूरे तमा इसी को कहा गया है, क्योंकि सबसे प्रसिद्ध नदी रही है और पवित्र नदी माना गया है किसको? सरस्वती नदी को वैदिक काल में पवित्र नदी माना गया है। गंगा का उल्लेख एकमात्र हुआ है, गंगा उतनी प्रसिद्ध नदी इस काल में नहीं मानी गई। उस जनजाति का नाम बताइए जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन से संबंधित नहीं है। यदु, पुरु, तुर्वसु, किकट किकट। आपको बता दें इसका तिरपन हो जाएगा, तिरपन का हो जाएगा डी। किकट संबंधित नहीं है, जबकि यदु, पुरु और तुर्वस ये संबंधित है। प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन था कृषि, शिकार, शिल्पकर्म, व्यापार। आपको बता दें इसका निश्चित रूप से आर्यों के जीविका का मुख्य कारण बनेगा। आपको ऑप्शन के अनुसार बनेगा इसका चौवन का ए बनेगा, ए बनेगा कृषि पर आधारित था, जबकि अगर इसमें पशुपालन होता तो पशुपालन पर बहुत महत्व देते थे। शिकार इनका जो है बहुत कम महत्व देते थे शिकार को, शाकाहारी जीवन व्यतीत करने में ज़्यादा महत्व रखते थे आर्य। अगला है, ऋग्वैदिक काल में उल्लिखित यव शब्द किस कृषि उत्पाद हेतु प्रयोग होता था? जौ के लिए यव शब्द प्रयोग किया गया है। ऋग्वैदिक पणि किस वर्ग के नागरिक थे? पुरोहित, लोहार, स्वर्णकार, व्यापारी। आपको बता दें छप्पन छप्पन का हो जाएगा डी, ये जो है व्यापारी से संबंधित थे। पणि जो है व्यापारी कहा जाता था। वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी निरंकुश, प्रजातंत्र, गणतंत्र और वंश परंपरागत राजतंत्र। सत्तावन होगा, सत्तावन का आंसर होगा डी, वंशगत परंपरा जो है, गत जो है राज परंपरा इस काल में संबंधित थी। वैदिक युगीन समा।
गादों के व्यावसायिक लोगों की संस्था थी, राज दरबार होता था, मंदिर परिषद होती, राज्य के समस्त लोगों की एक राष्ट्रीय सभा थी। तो अट्ठावन अट्ठावन का आंसर होगा सी। ये मंत्री परिषद होता था, क्या होती थी? एक मंत्री परिषद होती थी। क्या होती थी? मंत्री परिषद होती थी। अगला है वैदिक जन, वैदिक जन सभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी। सभा, समिति, विधाता उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, वैदिक जन सभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी, सभा, समिति, विधाता उपयुक्त में से सभी। तो इसका हो जाएगा आंसर हो जाएगा साठ, साठ का हो जाएगा ए, सभा। आ, अगला है आर आयुर्वेद, आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है आरण्यक में, सामवेद में, यजुर्वेद में, अथर्ववेद में। आपको बता दें इसका उल्लेख निश्चित रूप से मिलेगा किसमें? अथर्ववेद में मिलेगा, क्योंकि ये चिकित्सा से संबंधित है। अगला है आपका वैदिक धर्म बहुदेववादी, एकेश्वरवादी, अद्वैतवादी और निवृत्त मार्गी। आपको बता दें वैदिक धर्म किससे संबंधित था? तो बासठ, बासठ का आंसर हो जाएगा ए। ये जो है बहुदेववादी था। क्या है? बहुदेववादी। बहुदेववादी मतलब विभिन्न देवताओं की पूजा करना बहुदेववादी कहा जाता है। सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त समर्पित है अग्नि को, इंद्र को, रुद्र को, विष्णु को। सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त समर्पित हैं इंद्र को। 250 बार इसका उल्लेख मिला। कितनी बार मिला है? 250 बार इंद्र का उल्लेख मिला है। अगला है निम्नलिखित में से किसे ऋग्वेद में युद्ध का देवता समझा जाता है? तो आपको बता दें युद्ध का देवता समझा गया है किसको? इंद्र को। और इसके बाद सूर्य जो है प्रकाश के देवता, वरुण वायु देवता थे, अग्नि जो है मनुष्य और देवताओं के मध्य मध्यस्थता करने वाला था। ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र संबंधित है किससे? अग्नि से, वरुण से, विष्णु से, यम से। तो आप बता दें इसमें ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र संबंधित है। इनमें जो ऑप्शन दिया गया है इसमें पैंसठ है, पैंसठ का ए हो जाएगा, अग्नि से संबंधित है, जबकि सबसे ज़्यादा किसके लिए मिले हैं? इंद्र के लिए मिले हैं। इस और इसमें ऑप्शन में इंद्र न होने के कारण अग्नि इसका सही आंसर हुआ है। अगला है निम्नलिखित में से पूर्व वैदिक आर्यों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता था वरुण, विष्णु, रुद्र, इंद्र। आपको बता दें सबसे सर्वाधिक प्रिय देवता था इंद्र। कौन था? इंद्र। इंद्र जो है सबसे प्रभावशाली देवताओं में से एक माना जाता है। ये जो है इसका आंसर होगा।
अगला है वैदिक दे, वैदिक देवता इंद्र के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। झंझावात के देवता थे, पापियों को दंड देते थे, नैतिक व्यवस्था के संरक्षक थे, वर्षा के देवता थे। आपको बता दें इसमें आंसर देखना है तो सड़सठ नंबर, सड़सठ का डी होगा। ये जो है एक और चार सही है, एक और चार सही है क्योंकि वर्षा भी इंद्र के अधीन थी और पहला झंझावात के देवता भी इंद्र को माना गया। इंद्र ही जो है वर्षा कराता था नाराज होने पर और झंझावात लाता था, ये ऐसा माना गया है। अगला प्रश्न है, वैदिक मदेव मंडल में निम्न में से कौन देवता युद्ध का देवता माना गया है? तो आपको बता दें इसमें जो ऑप्शन दिया गया है इसमें जो है इंद्र है और वरुण, अग्नि और मित्र उनके जो है सहयोगी देवताओं में से होते थे। आपको बता दें 800 में से 600 ईसा पूर्व, 800 से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? तो आपको बता दें ये किससे जुड़ा हुआ है? ब्राह्मण युग, सूत्र युग, रामायण युग, महाभारत युग। तो आपको बता दें ये जुड़ा हुआ है उनहत्तर, उनहत्तर का इसका आंसर हो जाएगा ए, ये जो है ब्राह्मण युग से जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में लिखा हुआ है? गायत्री मंत्र किससे जुड़ा हुआ है? तो सत्तर है, सत्तर का हो जाएगा आंसर हो जाएगा सी, यह ऋग्वेद से संबंधित है। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? ये हो जाएगा ऋग्वेद में मिलता है। और गायत्री मंत्र जो है भगवान सूर्य को समर्पित है। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? आप ये भी जान लीजिए। गायत्री मंत्र की रचना की अगर बात की जाए तो बहत्तर है, बहत्तर का बी हो जाएगा, विश्वामित्र ने गायत्री मंत्र की रचना की थी। और ऐसा माना जाता है गायत्री मंत्र के आधार पर गायत्री मंत्र में कुल कितने हैं? चौबीस वर्ण हैं और अच्छे मतलब कुल अक्षरों की संख्या चौबीस है और इनको मिला करके इसी के आधार पर इन्होंने चौबीस हजार श्लोकों में रामायण की रचना की थी। कितने? चौबीस हजार श्लोकों में रामायण की रचना, एक शब्द पर एक हजार श्लोक लिखा है इन्होंने। वो सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनंतर और वंशानुचरित संकेतक हैं वेदों के, पुराणों के, उपनिषदों के, सूत्रों के। तो तिहत्तर है, तिहत्तर का आंसर होगा बी, ये जो है पुराणों से संबंधित हैं। अगला आंसर है, अगला प्रश्न है, पुराणों की संख्या कुल कितनी है? तो अट्ठारह पुराण बताए गए हैं। कितने पुराणों की संख्या कितनी है? अट्ठारह पुराण बताए गए हैं। अगला है, श्रीमद् भगवत गीता मौलिक रूप में किस भाषा में लिखी गई थी? संस्कृत, उर्दू, पाली और हिंदी। आपको बता दें निश्चित रूप से आप समझ सकते हैं यह लिखा गया होगा किसमें? संस्कृत में लिखा गया होगा। पचहत्तर का ये होगा ए, संस्कृत भाषा में लिखा गया है। अगला है, महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती है? बृहद संहिता, आपको बता दें ये जय संहिता के रूप में जानी जाती है। रामायण महाभारत को जय संहिता कहा जाता है। अगला है, हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार समुद्र मंथ-, मंथन हेतु किस सर्प ने रस्सी के रूप में स्वयं को प्रस्तुत किया था? तो नाग वासुकी होगा। इसका क्या होगा? नाग वासुकी। नाग वासुकी ने अपने आप को रस्सी के रूप में प्रस्तुत किया था। किस रूप में प्रस्तुत किया था? रस्सी के रूप में अपने आप को प्रस्तुत किया था। किसने किया था? नाग वासुकी। और भगवान शिव का जो है गले में पड़ा रहने वाला मुख्य नाग है ये। अगला है, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धृत हुई थी? ऋग्वैदिक काल में अछूत की अवधारणा एकदम समाज में आ गई थी। ठीक है, इसका धर्मशास्त्र के समय में आई थी। ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आई थी, सॉरी इसके लिए आपको बता दें ये आया था धर्मशास्त्र के समय में। शूद्र जो है एकदम चर्चा में आ गया था, उसे निकृष्ट माना जाने लगा था। सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय स्लोगन है, ध्येय वाक्य है कह सकते हैं आप। शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? मुंडकोपनिषद, कठोपनिषद नहीं बल्कि मुंडकोपनिषद से लिया गया है। कहीं कहीं इसका नाम मुंडुकोपनिषद कर दिया जाता है, वो गलत होता है। ठीक है, अगला है सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? तो मुंडक उपनिषद से लिया गया। कहाँ से लिया गया है? मुंडक उपनिषद से लिया गया है। इसका आंसर हो जाएगा अस्सी, अस्सी का क्या हो जाएगा? अस्सी जो है इसका नंबर डी हो जाएगा, मुंडक उपनिषद। अगला है भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है किससे? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। किससे लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है, मुंडकोपनिषद से लिया गया है। मत्स्य पुराण सबसे पुराना, सबसे पुराना जो है पुराण है, और ऋग्वेद जो है सबसे पुराना वेद है, और भगवत गीता तो समझते हैं महाभारत से संबंधित है। अगला है तस्मो मा ज्योतिर्गमय कथन मूलतः है, क्या है? ये जो है उपनिषदों का है, महाकाव्यों का है, पुराणों का है, खट दर्शन का है, इनमें से कोई नहीं। आपको बता दें छत्तीसगढ़ पीसीएस में आया था, पांच विकल्प होते हैं यहाँ, बिहार और इसमें आप बयासी, बयासी का आंसर हो जाएगा सी, बयासी का आंसर हो जाएगा सी, खट दर्शन से आ, पुराणों से लिया गया है ये तस्मो मा ज्योतिर्गमय। अगला है किस उपनिषद का शाब्दिक अर्थ सफेद घोड़ा होता है? किस उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है सफेद घोड़ा? इसका तिरासी, तिरासी का आंसर हो जाएगा यह ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं।
अगला है सत्य काम जाबाली जाबाली की कथा जो अनन अनब्याही माँ होने के लांछन को चुनौती देती है, उल्लेखित है। जाबाल उपनिषद, प्रश्नोपनिषद, छंदोग्योपनिषद, कठोपनिषद। चौरासी, चौरासी का आंसर हो जाएगा सी। ये जो है छंदोग्य उपनिषद से संबंधित है। किससे संबंधित है? छंदोग्य उपनिषद से संबंधित है। किससे संबंधित है? छंदोग्य उपनिषद, छंदोग्य उपनिषद से संबंधित है। किससे संबंधित है? छंदोग्य उपनिषद से संबंधित है। किससे संबंधित है? छंदोग्य उपनिषद से ये संबंधित है। ये जो है सी है इसका आंसर, ये जो है छंदोग्य उपनिषद से संबंधित है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद की मूलतः लिपि थी देवनागरी लिपि, ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि और जो है पाली। तो बाद बता दें पचासी क्वेश्चन नंबर है, ऋग्वेद की मूल लिपि थी, ऋग्वेद की पचासीवा, पचासी क्वेश्चन का नंबर होता है डी, इसका जो है ब्राह्मी लिपि में था ये। अगला है वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध है ऋग्वेद से, यजुर्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से। तो आपको बता दें छियासी का आंसर होगा ए। ये जो है ऋग्वेद के पढ़ने वाले व्यक्ति को होता कहा जाता था। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? सतासी क्वेश्चन नंबर सतासी का आंसर होगा बी, सतासी का आंसर होगा बी, ईरान से संबंधित है अवेस्ता। अगला है वैदिक काल में किस जानवर को अघन्या कहा गया? आपको बता दें इसका आंसर हो जाएगा गाय। गाय को न मारने योग्य कहा गया है, गाय को न मारने योग्य कहा गया है। ऋग्वेद में अघन्या का प्रयोग हुआ है, ऋग्वेद में अघन्या शब्द का प्रयोग हुआ है गाय के लिए। अघन्या में होता है जिसका योग्य न करने वाला हो, बध बध योग्य न हो, <coughs> उसे अघन्या कहा गया है। ऋग्वेद में परिच्छेद में प्रयुक्त अघन्य शब्द संदर्भित है, किससे संदर्भित है आप जान लीजिए, गाय के लिए संदर्भित है। ऋग्वेद कालीन आर्यों और सिंधु घाटी के लोगों की संस्कृति के बीच अंतर के संबंध में लिखित कथनों में से कौन सा से सही है? आपको बताएं इसका आंसर हो जाएगा इक्यावन, इक्यानवे का आंसर हो जाएगा ए। आप बता दें इसका केवल एक सही है। ऋग्वेद कालीन आर्य कवच और शिरस्त्राण हेलमेट का उपयोग करते थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग इसके उपयोग का कोई साक्ष्य नहीं मिला। ये आंसर सही है, बाकी सब गलत है।
अगला है, ऋग वैदिक काल के प्रारंभ में निम्न में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था? भूमि को, गाय को, स्त्री को, जल को। आपका सबसे मूल्यवान संपत्ति माना जाता था गाय को। गाय सबसे मूल्यवान वस्तु होती थी। अगला है, प्राचीन भारतीय समाज के प्रसंग में निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द शेष तीन वर्ग का नहीं है? आप बता दीजिए, शेष तीन वर्ग का नहीं है। कुल, वंश, कोष, गोत्र। तो ये आपका होगा तिरानवे, तिरानवे का होगा सी। कोष जो है ये मतलब खजाना होता है। कुल, वंश और गोत्र एक ही चीज से संबंधित हैं। किसी आदमी का गोत्र होगा, कुल होगा, वंश होगा और गोत्र होगा। अगला है संस्कार। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? सोलह संस्कार होते हैं। सोलह संस्कार होते हैं। कितने संस्कार होते हैं? सोलह। विवाह भी एक संस्कार है और दाह संस्कार भी एक संस्कार है। जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ने वाला अध्यापक कहलाता था। आपको बता दें, जीविकोपार्जन हेतु जो अपने वेद वेदांग पढ़ने वाला अध्यापक होता था उसको कहा जाता था उपाध्याय। उपाध्याय का विलोम होता है ओझा। क्या कहा होता है? ओझा इसका विलोम है। उपाध्याय का विलोम ओझा होता है। तो ये आपके पूरे प्रश्न उत्तर थे जो वैदिक काल में अभी तक पूछे गए हैं। इन सभी प्रश्नों को आप पढ़ें और रिवीजन करें। कोई समस्या होगी तो आप पुनः बताएं और इस पर हम पुनः जो है मेंस के क्वेश्चन भी डिस्कस कराएंगे। पहले आप पीटी को पर फोकस करें, क्योंकि यूपी पीसीएस और बिहार पीसीएस के अतिरिक्त जो है विभिन्न छोटे छोटे एग्जाम यूपीएसआई, दिल्ली एसआई और जो है दिल्ली कांस्टेबल जैसे एग्जाम आ चुके हैं, तो इसके लिए इस पर आप फोकस करें। मिलते हैं दोस्तों अगली अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें और पूरी वीडियो लास्ट तक देखें। जय हिंद।